इंडियन रेसिपीज को डिलीशिस बनाने में इंडियन मसालों का बहुत बड़ा हाथ है एक सिंपल सी डिश में भी चार चांद लग जाते हैं अगर उसमें स्पाइसिज एप्रोप्रेट कॉंटिटी में हो कुछ फीवर्स जानना चाहते हैं कि अपनी रेस्पी वीडियो या फिर व्लॉग्स में भी जो मसाला मैं यूज करती हूँ उनको बनाती कैसे हूँ कुछ पाउडर मसाला मैं मार्किट से बाई करती हूँ और कुछ को मैं खुद बनाती हूँ तो आज मैं 5 मसाला रेस्पी आपके साथ इस वीडियो में शेयर कर रही हूँ इनका यूज आपके खाने के स्वात को कई गुना बढ़ा देगा चलिए स्टार्ट करते हैं मेन मसाला यानि की गरम मसाला रेस्पी से सारे मसालों को रोस्ट करते हुए फ्लेम हमेशा हमने लो ही रखना है तो गरम मसाला बनाने के लिए पैन में सबसे पहले मैंने लिया है 1 फॉर्थ कप साबू धनिया, 1 फॉर्थ कप जीरा, 1 टेबल स्पून सॉफ इन तीनों चीज़ों को हमने लो फ्लेम पे 1-10 मिनट तक रोस्ट करना है हाई फ्लेम पे रोस्ट नहीं करना है, बहुत जाद तक रोस्ट नहीं करना है नहीं तो मसाले जल जाएंगे और उनका टेस्ट भी खराब हो जाएगा रोस्ट हम इसी लिए करते हैं ताकि मसाला ग्राइंड करने में प्रोब्लम ना आए। आप चाहें तो इने धूप में भी सुखा सकते हैं। एक पूरा दिनिंग को धूप लगवाने के बाद इसको ग्राइंड करें तो मसाला प्रोपर ग्राइंड हो जाता है। तो आब एक जैफल, काली मिर्चली है, एक चमच और साथी डाला है तेज पत्ता, इन सब चीजों को भी हम एक से डेर्ड मिनट तक ही रोस्ट करेंगे, कोई भी मसाला बनाने के लिए उसकी कौंटिटी आप कम या जादा कर सकते हैं, अपनी रिक्वाइर्मेंट के हिसाब से, लेकिन मैं आपको यही ड्वाइस करूँगी, कि मसाला जब भी बनाए, थोड़ी कौंटिटी में बनाए, ताकि आपका एक मन्त के अंदर-अंदर खतम हो जाए, कि बार-बार खोलने और यूज़ करने से, इनका अरोमा धिरे-धिरे खतम होने लगता है, आप चाहें तो इन सभी ग्राइंडर को थोड़ा रोक-रोक कर चलाएं ताकि मसाले अच्छे से पिस जाएं, और मसालों की गरम होने की वज़़ा से ग्राइंडर को भी कोई हाम ना हो, लीजिए हमारा गरम मसाला तो तयार हो गया है, अब इसे किसी ड्राइ कंटेनर में निकालेंगे, लेकिन ध्या रांके छोटी कंटेनर का इस्तिमाल करती हूँ. कौन से कंटेनर में कौन सा मसाला है, यह जानने के लिए हर कंटेनर पे एक सलिप का होना बहुत ज़रूरी है, पेपर पे उसका नाम लिखके टेप के साथ उसको स्टिक कर सकते हैं, दाकि आप जान सकें कि कौन सी डिबी में कौन सा मसाला है ऐसा गरने से किचन में काम करना ना सिर्फ आपे के लिए असान होता है बलकि कोई भी अंजान आदमी भी आपके किचन में इजीली काम कर सकता है लेकिन मसाला रेस्पी है जिसके बारे में बहुत बार पूचा गया चाई मसाला इसे बनाने के लिए 7-8 स्टिक्स ली हैं मैंने दाल चीनी की और 7-30 से 40 ली हैं मैंने छोटी इलाइची इन दोनों चीजों को मैं रोस्ट करूँगी वो भी 1-1.5 मिनट लो फ्लेम पे इन दोनों चीज़ों को रोस्ट करने के बाद मैंने ग्राइंडर जार में डारेक्ट ही निकाल दिया है अब उसी पैन में एक टेबल स्पून के राउंड मैंने सौंफ डाली है अब इसे भी एक से देर्ड मिनट तक मैं रोस्ट करूंगी कुछ लोग ब्लैक पेपर यानि की काली मिर्च के दानों का भी इस्तेमाल करते हैं चाय में लेकिन हम लोग नहीं लेते हैं तो इसलिए मैंने नहीं डाला है अगर आप डालना चाहें तो इसी टाइम पे आप सौंफ के साथ उसे भी रोस्ट कर सकते हैं और अब इसे भी मैं ग्रीन अलाइची और डाल चीनी के साथ ग्राइंडर जार में ही डाल दूंगी और उसके बाद मैं डालती हूँ चाय में रोस पेटल्स आप चाहे तो ऐसे भी डाल सकते हैं अगर आप मसाला बना रहे हैं तो बेटर है कि आप इसको roast करके इसी के साथ grind कर लें चाई में roast petals का use इसके taste को तो बढ़ाता ही है और साथ ही digestive system में good bacteria की growth को भी increase करता है और ये एक herbal remedy की तरह काम करता है जिससे urinary infection, constipation या diarrhea जैसी problems cure हो जाती है इसी तरह से अगर आपके घर में तुलसी का पौदा है तो दो चार पते तुलसी के तोड के लाएं और वो भी चाई में डाल दें आप चाहे तो उनको सुखा कर इसका powder बनाके इस मसाला में भी add कर सकते हैं कोई जानता है कि तुलसी भी एक medicine की तरह ही काम करती है वाइरल fever हो या फिर आपको खांसी हो जुकाम हो तो बेस्ट होता है कि जब आप चाई पीते हैं तो तुलसी के दो चार पते उसमें आड़ कर लें और एक छोटा चमज डाल रही हूँ मैं अदरक का powder यानि की saunt का powder आप चाहें तो इस पार्ट को स्किप कर सकते हैं क्योंकि आज कल विंटर्स में हम अदरक वैसे भी चाय में कूट कर डालते हैं उसका भी टेस्ट काफी अच्छा आता है लीजिए चाई मसाला भी तेयार हो एक बार ये मसाला ट्राइज रूर कीजेगा आई होप आप डिसपॉइंट नहीं होंगे नेक्स रेस्ट रेस्पी है चना मसाला जिसे हम पंजाबी में छोले मसाला भी खहते हैं इसे बनाने के लिए पैन में सबसे पहले 1 फोर्ट कप साबुध धनिया 1 फोर्ट कप जीरा 10 से 15 लॉंग लिए हैं 10 से 12 बड़े इलाइची कुछ दाने लिए हैं ब्लैक पर्पर यानी काली मिलच के दो लिये हैं जावित्री के पीसिस, एक जैफल लिया है और साथी चार से पांच लिये हैं सिनेमन स्टिक यानी की दाल चीनी, अब इन सब चीजों को वही हम एक से तेड़ मिनट तक लो फ्लेम पे रोस्ट करेंगे, इंग्रीडियंट्स व भी हम एक मिनट के लिए रोस्ट करेंगे, चैना मसाला पाउडर की जो मैं रेस्पी आपके साथ भी शेयर करेंगे, वह बहुत ही बेस्ट रेसिपी है, आप इसे स्पाइसी बनाना चाहें तो आप इसमें सूखी हुई लाल मिर्च और एड़ कर सकते हैं, इस मसाला को बना क एक बर यूज करने के बाद आप मार्केट से चैना मसाला कभी बाई नहीं करेंगे, उसके बाद 1 फोर्थ कप के करीब मैंने लिए है कसूरी मेथी, इसे भी हम थोड़ा सा रोस्ट करेंगे, और उनी सब चीजों के साथ हम मिक्स कर देंगे, उसी पैन में फिर मैंने लिए ह दो चमज के अराउंड सफेद तिल, बहुत सदा ब्राउन नहीं करना है इनको, जैसे ही वो हलके से क्रेकर होने लगें तो आप इनको निकाल ले, इसके बाद हम इनमे कुछ ड्राइ इंगिनिट्स डालेंगे, सबसे परहे दो चमज के अराउंड में लिया है, आमला नेक्स्ट रेसिपी है चिकन मसाला, इसके लिए पैन में सबसे पहले लिया है, वन थर्ड कप के अराउंड खस-खस, खस-खस को हम बिलकुल लाइट ब्राउन होने तक रोस्ट करेंगे, और इसी एक बोल में निकाल के साइट कर देंगे, और एक पैन में डालेंगे, वन फ उरत कप के अराउंड साबुद धनिया, साबुद जीरा, थोड़े से लांग डाले में थोड़ी सी काली मिर्च के डाने, बड़ी इलाइची ली है, कुछ दालचीनी के पीसे, कुछ चोटी इलाइची ली है, कुछ दाल चे निक्सिस चुट पर पीसाले, ना हेजूँ, दो दोनों चीज़ों को हम एक साथ एक से टेड़ मिनट तक लो टू मीडियम फ्लेम पे रोस्ट करेंगे। मसाला थोड़ा स्पाइसी होता है इसलिए हमने लाल मिर्च का इस्तिमाल इसमें जादा किया है। उसके बाद मैंने एक चमश डाला है इसमें जिंजर पाउडर और इसके बाद बारी आती है इसे ग्राइन करके पाउडर बनाने की। क्योंकि मुझे वीडियो बनानी थी तो सारे मसाले मैंने आज एक साथ बनाए हैं तो मेरा किचन तो क्या आज मेरा पूरा घर खुश्बू के साथ महक रहा है। तकरीबन तकरीबन हर तरह के मसाले की खुश्बू मेरे पूरे घर में इस वक्त फैल चुकी है। और यही रीजन है कि खाने में इंका इस्तेमाल हमारी भूक और बढ़ा देता है. फिफ्ट एंड लास्ट रेसिपी है सांबर मसाला. इसके लिए पैन में डाले हैं दो टेबल स्पून चना दाल, दो टेबल स्पून उड़त की दाल और दो ही टेबल स्पून तूर यानिकी अरहर की दाल. तीनों दालों को लो से मीडियम फ्लिम तक हम दो मिनट के लिए रोस्ट करेंगे. दालें रोस्ट हो जाएं तो उसके बाद इने निकाल देंगे एक बोल में इसके बाद उसी पैन में वन टेबल स्पून मेथि सीड्स लेंगे उसे भी एक से डेड मिनट तक रोस्ट करेंगे और उसी बोल में डाल देंगे फिर से उसी पैन में हम डालेंगे 1 फोर्थ कप साबुत धन्या और 1 फोर्थ कप जीरा दोनों चीजों को अच्छे से रोस्ट करेंगे हर मसाले को हमने बहुत ही कम टाइम के लिए और low to medium flame ही रोस्ट करना है ध्यान रहे कि हाई फ्लेम पे रोस्ट ना करें कोई मसाला जल ना जाए उसके बाद पैन में लिया है एक चमच मस्टर्ड सीर्ड यानि की सरसों के दाने और दो चमच लिये हैं ब्लैक पेपर यानि काली मिर्च के दाने और साथ ही डाली है कुछ सूखी लाल मिर्च रोस्ट और डाल दें उसी बोल में और उसके बाद उसी पैन में डालेंगे कुछ कड़ी पत्ता आपके पास फ्रेश पड़े हैं तो वो भी चलेंगे उनको भी रोस्ट कर सकते हैं या फिर आपके पास ड्राय किये हुए कड़ी पत्ता पड़े हैं तो वो भी आप यूज कर सकते है तब चीजों को एक बोल में डालने के बाद डालेंगे एक छोड़ा चमज हींग और एक चमज डालेंगे हल्दी का इन सब को मिक्स करके ग्राइंड कर देंगे और सामर मसाला रडी हो जाएगा वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजेगा मिलती हो आपसे नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ तिल देन बाई टेक कियर और स्टे हल्दी